जो बिहार के लिए उप्यूक नहीं हैं वो विपक्षा चेहरा बनें जिनको बिहार की जनता ने नकार दिया वो देश की राजनीती करने की सपना वो पाले हूँ अखीकत है मुख्यमंतरी अब ठक गए हैं मुख्यमंतरी अब हार चुके हैं कि गंभीरता से उनका इलाज हो वो स्वस्थ हो ये कामना मैं जरू करता हूँ पर ऐसे में देश का नित्रुत करने की शम्ता उनमें नहीं वो बिहार में ही तीसे नंबर की पार्टी बने बिहार मे नहीं जब बिहार की जनता ही उनको पूरी तरीके से नकार दियो तो ऐसे में विपक्ष उनका नेत्रित तुस्विकार करेगा या देश उनका नेत्रित तुस्विकार करेगा या देश उनका नेत्रित तुस्विकार करेगा यह हूने नहीं वाला जो बिहार के लिए उप्यू की मैं बात नहीं कर रहा पर जिस तरीके से आज मतलब आए दिन मुंके स्वास को लेकर उनकी मांसिक्सिती को लेकर जो अफ़वाएं सामने आते हैं ऐसे में जरूरत है कि गंभीरता से उनका इलाज हो वो स्वस्थ हो ये कामना मैं जरूर करता हूँ पर ऐसे में देश का नेतरोत करने की शमता उनमें नहीं है जो बिहार में ही तीसे नंबर की पार्टी बने है बिहार में ही जब बिहार की जनता ही उनको पूरी तरीके से नकार दियो तो ऐसे में विपक्ष उनका नितृत तो शुकार करेगा या देश उनका नेतृत शुकार करेगा यह होने नहीं वाला पिछले कई दिनों से सदन नहीं चल रहा है और विपक्ष मांग कर रहा है कि गिरी मंत्री आए सदन में बयान दे बाहर क्यों बयान दे रहा है जिस तरीके से विपश के द्वारा किये जा रही है हर चीज़ पे गती रोद लगाना और मुझे नहीं लगता कि कोई सत्र ऐसा है जब किसी ना किसी एक मंत्री या प्रधान मंत्री के नाम को पकड़ कर ये लोग अढ़ना जाएं कि जब तक वो नहीं आएंगे तब तक हम लो सदन चलने दें सदन जनता के विशो से जुड़े हुए मसलों को उठाने के लिए मैं खुद एक सांसद होने के नाते अपने छेतर से जुड़े हुए कई ऐसे विशे हैं जो मुझे सदन के पडल में रखने जरूरी है हम लोग इंतजार करते हैं कि सत्र शुरू हो ताकि उ सके छेतर की जनता भी भाया टक टकी लगा के देखती है कि हमारा सांसर सदन में सवाल पूछ रहा है नहीं पूछ रहा है हम लोग की हग की लड़ाई लड़ा नहीं लड़ा ऐसे में जब आप सदन चलने नहीं देते हैं सत्र को आप चलने नहीं देते हैं क्या पहली बार को अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद